हमारे पिछले वीडियो की तरह इस वीडियो में भी हम हमारे आसपास पाए जाने वाले सब्जियों, फल, फूल और किचन में उपयोग किए जाने वाली कुछ वस्तुओं के नाम गोंडी भाषा में जानेंगे। तो चलिए साथियों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला शब्द है जिमीकंद, जिसे गोंडी भाषा में सुरुन माटी कहते हैं। इसी तरह दूसरा हिंदी का शब्द है अरबी, जिसे गोंडी भाषा में डांगुन माटी कहते हैं। शब्द है आटा। आटा को गोंडी भाषा में पिंडी पिंडी कहते हैं। इसी तरह तेल, तेल को हमारी गोंडी भाषा में नी या फिर नीय इस तरह से कहा जाता है। हमारा अगला शब्द है नमक, जिसे गोंडी भाषा में सवड़ या फिर हवेर इस तरह से कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला हिंदी का शब्द है थाली, जिसे गोंडी भाषा में टाटी या फिर धड़िया इस तरह से कहा जाता है।
अगला हिंदी का शब्द है सेम। अगर एक सेम है तो इसे गोंडी भाषा में जाटा कहेंगे और एक से अधिक सेम है तो इसे बहुवचन के लिए जाटंग कहा जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है मूली, जिसे एक वचन के लिए मूला माटी और बहुवचन के लिए मूला माटिंग इस तरह से कहते हैं। अगला हिंदी का शब्द है मशरूम, जिसे गोंडी भाषा में साथिया या फिर कुहक कहते हैं। अलग अलग प्रकार के मशरूम के लिए अलग अलग प्रकार के नाम होते हैं, लेकिन पर्टिकुलर मशरूम के लिए सातिया या फिर कुहक प्रयोग किया जाता है। अगला हिंदी का शब्द है अदरक, जिसे गोंडी भाषा में एक वचन के लिए आदा और बहुवचन के लिए आदंग कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला शब्द है दाल, जिसे गोंडी भाषा में एक वचन के लिए डारी और बहुवचन के लिए डारिंग कहा जाता है। हमारा अगला शब्द है चना, जिसे गोंडी भाषा में हड़ई या फिर हड़ईंग कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला हिंदी का शब्द है बैगन, जिसे गोंडी भाषा में सापा या फिर हापा कहते हैं। इसी तरह अगला शब्द है खीरा, जिसे गोंडी भाषा में खाकड़े खाकड़े कहते हैं। हमारा अगला हिंदी का शब्द है कद्दू, जिसे गोंडी भाषा में कोमोड या फिर कुड़सोनी कहते हैं। इसी तरह सफ़ेद कद्दू, जिसे गोंडी भाषा में कुमडा कहा जाता है। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को इसी तरह के गोंडी भाषा सीखने से जुड़े और नए नए वीडियोस देखने के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलता हूँ आप सभी से एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार।